हेलो वीवर्स वेल्कम टो आट चैनल लव यॉर्सेल्फ आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बैंगोली स्टाइल खीरे शौंदेश रेसिपी तो चली इसे बनाना शुरू करते हैं तो पहले गैस को अन कर लेंगे और कडाई को बिठा देंगे चुले पर तो तो देखिए दुद को करम करने के वज़े से इसमें एक उपाला चुका है अभी गैस के फ्लेम को हम लो कर देंगे और इसमें डाल देंगे एक कटोरी मिल्क पाउडर और अगे इनको अच्छे से हम मिला लेंगे और ऐसे ही चलाते रहेंगे जब तक किना ये अच्छे से गाड़ा हो जाए इसे अच्छे से हम मिलाएंगे ताकि कोई लंप्स ना रहे अभी इसमें हम डाल देंगे आधा कटोरी चीनी और चीनी को भी अच्छे से हम मिला लेंगे तो देखिए लगबख 20-25 मिनिट तक पकाने के वज़े से शौंदिश का जो मिक्षर है पच्छे से तयार हो चुका है अभी इसी कंसिस्टेंसी में हम गैस को बंद कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे शौंदिश का जो मिक्षर है वो अभी ठंडा हो चुका है अभी हम इससे शौंदिश बनाना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर हमने शौंदिश का एक मोल्ड लिया है और इसके उपर थोड़ा सा घी लगा लेंगे घी लगाने के बाद अभी हम शौंदिश का जो मिक्षर है उससे थोड़ा सा मिक्षर हाथ में लेंगे और इस मोल्ड के उपर अच्छे से स्प्रेट करकर लगा लेंगे तो दीखिए मोल्ड के उपर हमने अच्छे से शौंदिश की मिक्षर को लगा लिया है अभी मोल्ड से हम शौंदिश को निकालेंगे तो दीखिए हमारा पहला वाला शौंदिश बिल्कुल तियार हो चुका है अभी ऐसे हम सारे शौंदिश बना लेंगे तो दीखिए हमने सारी शौंदिश बना ली है अगर आप लोगों को ये वाली शौंदिश की रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज इस रेसिपी को लाइक कीज़े शेयर कीज़े और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीज़े बेल आइकन को प्रस करना मत भूलेगा ताकि नए वीडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुच जाए थैंक्यू